साथियों आजादी के 75 साल में हम एक नए भारत के निर्मान के नए लक्षों के साथ आगे बढ़ रहे हैं इस अमरत अभियान का नेत्रुत्व हमारी युवापीडी को ही करना है आज सौफ्वेर इंडेस्ट्री से लेकर हेल्थ सेक्टर तक AI और AR से लेकर ओटो मोबाइल और EV तक क्वांटम कॉंपूटिंग से लेकर मशिन लर्निंग तक हर फिल्म में नए मोके मन रहें देश में जीयो स्पेशल सिस्टिम्स ड्रोन से लेकर के सेमिकंडक्टर और स्पेश टेक्नोलोजी तक लगातार रिफाम्स हो रहे हैं यह रिफाम्स सरकार का रेकॉर्ड बनाने के लिए नहीं है यह रिफाम्स आपके लिए अवसर लेकर के आए हैं और यह मैं कह सकता हूँ यह रिफाम्स आपके लिए हैं नवजवानों के लिए हैं आप चाहे टेक्निकल फिल्म में हो मेनेजमेंट फिल्म में हो या मेडिकल फिल्म है मैं समझता हूँ ये जो सारी opportunities पादा हो रही है वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है आज देश में जो सरकार है वो देश के युवाओं के सामर्थ पर आपके सामर्थ पर भरोसा करती है इसलिए हम एक के बाद एक अनेख सेक्टर्स को आपके लिए खोलते जा रहे है इन अवसरों का खूब फाइदा आप उठाईए इंतजार मत किजिए आप अपने स्टार्ट सब शुरू करिए देश की जो चुनोतियां है जो लोकल समस्या है उनके समाधान यूनिवर्सिटीस से निकलने चाहिए नव जवानों के दिमाग से निकलने चाहिए आप हमेसा याद रखिए कि आप चाहें जिस किसी फिल्म में हो जी तरह आप अपने केरियर के लिए गोल्ट सेट करते हैं उसी तरह आपके कुछ गोल्ट देश के लिए भी होने चाहिए अगर आप टेकनिकल फिल्ड से हैं तो आपके इनोवेशन्स आपका काम कैसे देश के काम आ सकता है क्या आप कोई ऐसा प्रोड़क्ट डेवलप कर सकते हैं जिसे गाउं के किसान को हेल्प मिले रिमोट एडियाज में स्टूडन्स को कुछ मदद हो सके इसी तरह अगर आप मेडिकल फिल्ड में है तो हमारे हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर को कैसे मजबूत किया जाए कैसे गवावों में कॉलिटी हेल्थ सर्विस उप्रप्त हो इसके लिए आप टेक फ्रेंड्स के साथ मिलकर नए स्टार्टर्प्ट प्लान कर सकते हैं आरोग्य धाम जैसे भी जिस वीजन का सिंबोसाइज्टे शुरू किया है ये भी पुरे देश के लिए एक मॉडिल के रुप में काम आ सकता है और जब मैं आरोग्य की बात कर रहा हूँ तो आप से ये भी कहूंगा कि अपनी फिट्नेस का भी ध्यान जुरू रखेगा खूब हंसी है अभी नहीं बात बहे जौक्स मारिये खूब फिट रही है और देश को नई उचाई पर लेकर जाईए हमारे गोल्स जब पर्सनल ग्रोथ से बढ़कर नेशनल ग्रोथ के साथ जुड़ जाते हैं तो राष्ट निर्मान में स्वयम की भागिदारी का एसास बढ़ जाता है